Hello students, welcome back to physics class. Students, आज हम यहाँ पे Atomic की जो हम GATE की क्वेश्चन सीरीज़ कर रहे थे उसका सेकंड पार्ट लेके आई हूँ मैं आज आपके लिए, जिसके अंदर हम फॉलोइंग क्वेश्चंस जो हमारे प्रीवियस ईयर आपके GATE के अंदर पूछे हुए हैं GATE इसके Atomic के, हम वो क्वेश्चंस करेंगे। होप आपको लास्ट वीडियो अच्छी लगी होगी। चलिए आज का आ, हम क्वेश्चन सीरीज़ स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, the spectral term for a certain electronic configuration are given by. हमारी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है इन्होंने वो दी हुई है। वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है मैं यहाँ लिख देती हूँ। वो है हमारी three D, one D, three P, five S, three S और वन पी। ठीक है, इनमें से हमें ये बताना है कि हमारी कौन सी ऐसी है जो टर्म हमारी किसकी है, आपकी लोवेस्ट एनर्जी की है। आपको लोवेस्ट एनर्जी की टर्म्स इनमें से बतानी है। ठीक है, तो हमें ये पता है कि जब हम इसके बारे में बात करते हैं कि लोवेस्ट एनर्जी टर्म कौन सी और हमें ये टर्म्स दी हुई होती हैं, तो हम हुंड्स रूल को याद करते हैं कि क्या थे वो। ठीक है, क्योंकि उस टाइम क्योंकि जब हमें ये बताना है कि लोवेस्ट एनर्जी है तब भी हमें कुछ ना कुछ पॉइंट्स को ध्यान में रखना होता है, उन्हीं पॉइंट्स के बेस पे ही हम उसकी लोवेस्ट एनर्जी को डिसाइड करेंगे। ठीक है, तो उन्होंने क्या बताया था, उन्होंने ये कहा कि आप सबसे पहले मल्टीप्लिसिटी को लेके चलो। ठीक है, मल्टीप्लिसिटी के अंदर जो जिसकी मल्टीप्लिसिटी जितनी सबसे ज़्यादा होगी, ठीक है, जिसकी मल्टीप्लिसिटी ज़्यादा होगी वो ही क्या रखेगा, लोवेस्ट एनर्जी रखेगा। ठीक है, जिसकी मल्टीप्लिसिटी जितनी ज़्यादा उतनी ही कम उसकी क्या होगी, एनर्जी होगी। फिर ये कहता है, ये तो चलो पहली बात हो गई। ठीक है, सेकंड इन्होंने क्या कहा कि अगर आपकी एस की वैल्यू क्या है, सेम आ रही है, एस वैल्यू क्या है आपकी अगर सेम है, ठीक है, तो आपको किसका ध्यान देना है, एल की वैल्यू के ऊपर ध्यान देना है। ठीक है, एल की वैल्यू जिसकी जितनी ज़्यादा होगी उसकी ही एनर्जी उतनी ही क्या हो जाएगी, आपकी कम हो जाएगी। एल की वैल्यू जितनी ज़्यादा एनर्जी उतनी ही कम हो जाएगी उसकी। ठीक है, उसके बाद हम किसके पास गए, थर्ड पॉइंट के ऊपर। थर्ड पॉइंट उनका ये कहता है कि अगर एस और एल आपका क्या है, सेम है, यानी कि एस से ही आपकी मल्टीप्लिसिटी निकल रही है ना, तो मैं खाली उसको एस बोल रही हूँ, आप यहाँ पे मल्टीप्लिसिटी वैल्यू भी बोल सकते हो कि अगर मल्टीप्लिसिटी वैल्यू आपकी सेम है तो आप किसको देखोगे, एल की वैल्यू को देखोगे कि दोनों पी में है या दोनों एस में है, या जितने भी टर्म दी हुई हैं सारी पी की हैं, सारी एस की हैं, सारी डी की हैं, सारी एफ की हैं, इस तरीके से आपको उनमें चेक करना है। ठीक है, तो आपको पता है वो इंक्रीज का मतलब क्या है, आपको वैल्यू सब पता है कि ये क्या होती है, S P D F G H इस तरीके से होती जाती है ना, इसकी एल की वैल्यू ज़ीरो होती है, पी के लिए एल की वैल्यू वन होती है, डी के लिए टू होती है, एफ के लिए थ्री होती है, इस तरीके से चलती जाती है हमारी, ठीक है। तो जब ये इंक्रीज करता जाता है तो जिसकी जितनी ज़्यादा एल होगी, यानी कि इसकी जैसे थ्री है तो एनर्जी एफ के लिए उतनी ही क्या हो जाएगी आपकी, कम हो जाएँगी, ठीक है। उसके बाद देखिए अगर आपकी मल्टीप्लिसिटी और आपकी एल की वैल्यू, ऑर्बिटल की वैल्यू आपकी सेम है, यानी कि दोनों पी है या दोनों एस है और वो जो मल्टीप्लिसिटी है वो भी उनकी सेम है। सपोज मल्टीप्लिसिटी दोनों की कैसी है, थ्री में ही आ रही है, दोनों की ही फोर में आ रही है, इस तरीके से हमारे पास आ रही है, तो हमें किस चीज़ को चेक करना है, तो हमें स्टूडेंट्स चेक करना है जे की वैल्यू को, ठीक है। अगर हमारी जे की वैल्यू सपोज आप क्या लेके चल रहे हो, पी को लेके चल रहे हैं, ठीक है, पी ऑर्बिट है, पी ऑर्बिट के लिए वन ज़ीरो माइनस वन हमारे पास यही होता है। अगर ये हमारी कैसी हो जाए आपकी हाफ फील्ड से लेस देन आपकी जो वैल्यू आ रही है, ठीक है, सपोज यहाँ पे मेरे पास वैल्यू कौन सी आ रही है, दो उसके अंदर आ रही है, ठीक है, एस की वैल्यू यहाँ पे सपोज आपकी जैसे ये दो फील्ड ही थी अभी, ठीक है, अगर ये दो ही फील्ड है तो आपको जे की वैल्यू इसके अंदर निकालनी पड़ेगी। यहाँ पे आपको पता है ये वैल्यू किसकी दी हुई होती है, आपको एम एल और एम एस की दी होती है, तो एम एल आपका समीशन यहाँ पे कितना हो गया, वन प्लस में zero is equal to one ही हो गया, और समीशन ऑफ एम एस आपका कितना हो गया, हाफ प्लस हाफ कितना हो गया आपका, वन हो गया। तो टोटल जो आपकी एम जे की वैल्यू है वो आपकी कहाँ से कहाँ तक जाएगी, M L plus M S से लेके M L minus M S तक जाएगी। तो वन प्लस वन तो आपका टू हो गया और वन माइनस वन कितना हो गया, ज़ीरो। तो हमें पता है इसके बीच में एक और टर्म रहती है, तो वो हमारी टोटल टर्म्स क्या देके जाएगी, टू वन ज़ीरो। तो टोटल हमारे पास जो जे है वो हमारे पास क्या है, टू वन ज़ीरो हमारे पास होता है, ठीक है। तो यहाँ से अब, अब क्या है हमारा हुंड्स रूल यहाँ पे ये कहता है कि अगर ये हाफ फील्ड से क्या है कम है, अगर हाफ फील्ड से कम है तो जो लोवेस्ट वाली वैल्यू है ना वो ही क्या दिखाएगी, लोवेस्ट एनर्जी दिखाएगी, ठीक है, यानी कि उसकी ही क्या होगी, लोवेस्ट एनर्जी। तो ये जो जीरो वाला पार्ट है आपका जो टर्म बनेगी वो क्या है यहाँ पे वन, तो यानी कि पी हो गया, एस भी आपका कितना हो गया वन, यानी कि ऊपर थ्री हो गया है आपका, और ये कितना हो गया आपका ज़ीरो हो गया। तो थ्री पी नॉट जो है वो आपका क्या दिखाएगा, लोवेस्ट एनर्जी रखेगा, ठीक है। अगर यहाँ पे क्या होता, अगर मैं ये और फिल कर देती यहाँ पे ये और एक ये वाला, यानी कि ये हाफ फील्ड से क्या हो गया, ज़्यादा हो गया, तो हाफ फील्ड से जब वो ज़्यादा हो जाता है तो उस टाइम पे जो मैक्सिमम वाली वैल्यू होती है वो क्या रखती है, आपकी लोवेस्ट एनर्जी रखती है, ठीक है। तो उसकी एनर्जी क्या हो जाएगी, तो यहाँ पे आप, आप क्या देखोगे, जैसे इसकी भी टर्म्स आएंगी तो इस टर्म के अंदर आपकी मैक्सिमम किसकी, जैसे टू की हो गई तो टू के उसमें क्या हो जाएगा आपका, जैसे निकालेंगे तो यहाँ पे जैसे टू है तो यहाँ पे देखेंगे कि जैसे ये टू है तो यहाँ पे थ्री पी टू जैसे आप लिख दोगे तो इसकी एनर्जी क्या हो जाएगी, वहाँ पे लो हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपके क्या थे, हुंड्स रूल थे, जो आपको लोवेस्ट एनर्जी जब भी बतानी हो तो आप इन चार पाँच रूल्स को ध्यान में रखोगे, यही अप्लाई करके आओगे तो क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। अब चलिए अपने क्वेश्चन में से देखते हैं। अपने क्वेश्चन के अंदर हमें सबसे पहले मल्टीप्लिसिटी देखनी है। तो मल्टीप्लिसिटी के अंदर हमें दिख रहा है कि फाइव की मल्टीप्लिसिटी क्या है आपकी, ज़्यादा है, और ये किसकी है, एस के लिए। तो फाइव एस ही हमारा क्या रखेगा यहाँ पे, लोवेस्ट एनर्जी रखेगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे बता देना है कि इनमें से कौन सी टर्म है जो लोवेस्ट एनर्जी रख रही है, वो हमारी कौन सी है, फाइव एस। तो first option is the correct option, okay. और ये आपका जो पूछा गया था ये GATE 2004 में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन के पास चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, the degeneracy of the spectral term three F is. आपको बताना है कि थ्री एफ स्पेक्ट्रल टर्म की डीजनरेसी कितनी होगी, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका GATE 2004 में पूछा हुआ है, हम्म, और आपको इसके लिए बतानी है, किसके लिए बतानी है, आपको थ्री एफ के लिए बतानी है, ठीक है। थ्री एफ के लिए अगर आपको डीजनरेसी बतानी है तो ध्यान रखो स्टूडेंट्स, आपको यहाँ पे जे की वैल्यू नहीं दे रखी है, ठीक है। तो आप डीजनरेसी के लिए ऐसा ही फॉर्मूला लगाएँगे जिसके लिए आपको एल और एस की ज़रूरत होती है। तो हमें पता है एक डीजनरेसी का फॉर्मूला ऐसा टू एल प्लस में one, two S plus one, हमारा ये डीजनरेसी हमारी इसकी वैल्यू, इसका ये फॉर्मूला हमारा इसकी वैल्यू के डीजनरेसी दे जाएगा, ठीक है। तो आप देखिए इसके अंदर यहाँ पे ये पूरी मल्टीप्लिसिटी होती है बच्चे, है ना। तो आप लोग क्या करते हो, कई बार ये मिस्टेक कर देते हो, आप एस को ये पूरा ही ले लेते हैं, लेकिन ये वो भी बच्चे करते हैं जो अभी जस्ट एमएससी से पास आउट हुए हैं, ठीक है, जिनकी प्रैक्टिस नहीं हुई है इन क्वेश्चंस के ऊपर, ठीक है। तो आपको यही चीज़ अच्छे से ध्यान देना है कि ये मल्टीप्लिसिटी होती है, ये पूरी की पूरी टू एस प्लस वन की वैल्यू होती है, ठीक है। यहाँ से आपको एस की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो यहाँ पे एस की वैल्यू कितनी हो गई आपकी वन आ जाएगी, एस आपका वन हो गया, और एफ के लिए एल की वैल्यू कितनी होती है, थ्री होती है। तो आप जस्ट यहाँ पे इसकी वैल्यू को पुट कर दीजिए और आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, three into two six, six plus one seven, seven into में two into one one two, two plus one three, then seven into three is twenty one, ठीक है। तो हमारे पास कितनी डिजनरेसी आएगी इसकी, ट्वेंटी वन आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप बता दीजिए कि इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी ऑप्शन हो जाएगा, that is twenty one. Okay, next question के पास चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, the Landis G factor for the level three D three is. हमें ये बताना है कि थ्री डी थ्री के लिए आपका लैंडिस जी फैक्टर की वैल्यू क्या होती है, ये हमारे पास ऑप्शन है। देखिए कितने सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो Atomic से आपके पूछे गए हैं, है ना, कितने सारे क्वेश्चन हैं। हम्म, तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, थ्री डी थ्री के लिए बताना है आपको थ्री डी थ्री, तो हमें पता है एल की वैल्यू तो इसके लिए कितनी हो जाएगी, टू हो जाएगी। थ्री है मल्टीप्लिसिटी तो एस की वैल्यू आपकी वन है और जे की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी थ्री हो जाएगी। अब मेन पॉइंट क्या है, मेन पॉइंट हमारा ये है कि हमें ये पता होना चाहिए कि लैंडीज जी फैक्टर का फॉर्मूला हमारा क्या होता है, ठीक है। तो लैंडीज जी फैक्टर का जो फॉर्मूला होता है उसको, लैंडीज जी फैक्टर को जी से डिनोट करते हैं और इसका फॉर्मूला होता है वन प्लस में J into J plus one plus में एस इंटू में एस प्लस वन माइनस के L into L plus one divided में टू जे इंटू में जे प्लस वन। ध्यान रहे कि ये इसके नीचे नहीं होता है, ठीक है, इस पोर्शन के नीचे ही होता है। हम्म, अब इसकी वैल्यूज़ को पुट कर दीजिए तो वन प्लस में जे की वैल्यू कितनी है, three into three plus one plus में one into one plus one minus के two into two plus one divided by two into में थ्री इंटू में थ्री प्लस वन, ठीक है। आप इसकी वैल्यू को सॉल्व कर लीजिए, ये कितना आ जाएगा वन प्लस में ये फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस में आपका ये टू एंड माइनस में two plus one three, three to ज़ा six divide by two three ज़ा six, six multiply by four is twenty four. Okay, फिर इसके बाद हमारे पास क्या आ जाएगा, twelve minus six is six, six plus two is eight, तो one plus eight by twenty four and eight three ज़ twenty four. Now take LCM, three plus one is a four by three. So जो आपका लैंडीज जी फैक्टर है थ्री डी थ्री का, वो आपका कितना आ गया फोर बाई थ्री, ठीक है। तो आपका आंसर यहाँ पे कितना आ जाएगा four by three. So the correct option is D, that is four by three. अब नेक्स्ट क्वेश्चन के पास चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, the L S and J quantum number correspondingly to the ground state electronic configuration of the boron Z is equal to 5R. आपको ये दिया हुआ है कि जो बोरॉन है उसके लिए आपका Z है वो कितना है, बोरॉन के लिए Z आपका फाइव है, ठीक है। बोरॉन के लिए Z आपका फाइव गिवन है, लेकिन बतानी कौन सी है, एल एस जे की वैल्यू जो कि ग्राउंड स्टेट के लिए है आपकी, ठीक है। तो ग्राउंड स्टेट के लिए हमें इसकी वैल्यू को बताना होगा। तो Z is equal to five ये तो सीधा ही दिया हुआ है, तो पहले हमें इसकी नोटेशन लिखनी पड़ेगी। तो इसको कैसे लिखा जाएगा, one S two, two S two, two P one, ठीक है। तो यहाँ पे टू पी वन टू पी वन की फॉर्म में है तो इसको पूरी टर्म्स के अकॉर्डिंग आपको स्पेक्ट्रोस्कोपिक टर्म की फॉर्म में इसको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर वैसे लिखना है तो हमें पता है पी के अंदर टोटल सिक्स होती है और उसको लिखा कैसे जाता है, आपका वन जीरो माइनस वन से लिखा जाता है, ठीक है, क्योंकि पी के लिए एल की वैल्यू वन होती है लेकिन एम एल की वैल्यू प्लस वन से लेके माइनस वन तक जाती है, तो वन जीरो माइनस वन इसकी नोटेशन इस तरीके से लिखी जाती है। लेकिन आपके पास यहाँ पे इलेक्ट्रॉन वैलेंस में सिर्फ एक ही है तो यहाँ पे एक ही फिल होगा, ठीक है। अगर यहाँ एक ही फिल है तो समीशन ऑफ एम एल आपका कितना हो जाएगा वन, और समीशन ऑफ एम एस आपका कितना हो जाएगा हाफ हो जाएगा, ठीक है। तो आपको अगर जे की वैल्यू बतानी है तो आपको पता है वो कितने हो जाएगा, M L plus M S से लेके आपकी कितनी हो जाएगी आपकी, या फिर आप टोटल इसकी वैल्यू को बता सकते हैं कि एल की वैल्यू यहाँ पे वन होगी क्योंकि एम एल, अ, यही रहेगा यहाँ पे और एस की वैल्यू आपकी हाफ ही रह गई है, तो आप जे की वैल्यू बता सकते हैं एल प्लस एस से लेके आपकी एल माइनस एस तक हो जाएगी, ठीक है। तो अगर एल प्लस एस कर रहे हैं तो ये कितनी हो जाएगी थ्री बाई टू, और माइनस करेंगे तो ये कितनी हो जाएगी हाफ, बीच में कोई टर्म नहीं आती है तो थ्री बाई टू और हाफ इसकी दो टर्म आ गई है। लेकिन आपको बतानी कौन सी है स्टूडेंट्स, ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है, आपको सिर्फ ग्राउंड स्टेट के लिए बतानी है, है ना। तो सिर्फ जब हमें ग्राउंड स्टेट के लिए ही बताना होता है तो ग्राउंड स्टेट के लिए फिर हुंड्स रूल को देखेंगे कि ये कैसी है आपकी जे की जो यहाँ पे फिलिंग हो रही है वो लेस देन आपकी इससे हो रही है, हाफ से लेस फिलिंग हो रही है, तो लेस वाले में जो कम वाली होगी वैल्यू वही लोवेस्ट एनर्जी यानी कि ग्राउंड स्टेट के अंदर लाई करेगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका जे की वैल्यू हाफ है, ठीक है, J is equal to half है, वो क्या रखेगी आपकी ग्राउंड स्टेट के अंदर होगी, लो एनर्जी होगी, ठीक है। तो इसके लिए जो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा, L is equal to one, S is equal to half और जे भी आपका हाफ ही होगा इस केस के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास ये चार क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के पास चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर देखिए ये क्या कहता है, the allowed state for the helium two P two configuration are, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है GATE 2007 के अंदर, ठीक है। यहाँ पे आपको ये बतानी है कि टू पी टू की कॉन्फ़िगरेशन के अंदर जो अलाउड स्टेट है वो इनमें से कौन सी है, ठीक है। अब देखो स्टूडेंट्स, इनमें से जो मेन ध्यान में रखने वाली बात है आपकी वो क्या है वो मैं बता देती हूँ आपको। आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि जो क्वेश्चन उसने पूछा है वो पी स्क्वायर यानी कि इक्विवेलेंट के बारे में पूछा है। अगर वो ये कहता पी डॉट पी तो आप इनको अलग-अलग लेके कर सकते थे, ठीक है। लेकिन जब पी स्क्वायर लिखा हुआ है तो उसको ब्रिट्स लॉ से ही सॉल्व करना, ठीक है। तो अगर उसका यूज़ करते हैं तो ब्रिट्स के अंदर हमें पता है, यहाँ पे देखो बिल्कुल शॉर्टकट बता रही हूँ मैं आपको, कुछ ज़्यादा कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। सिर्फ ये देखो पी है, दो बार पी है, यहाँ पे एम एल की वैल्यू लिखते हैं तो पी की value one zero minus one, ये वन जीरो माइनस वन आपके पास हो गई है, ठीक है। यहाँ पे कितना हो जाएगा, इनको ऐड करते जाओ, two plus one plus one two, फिर वन ज़ीरो, फिर ये वन ज़ीरो माइनस वन, यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका zero minus one minus two, ठीक है। टोटल हो गया ये वाला। तो अब इसके अंदर जो ये मेन लाइन वाली है ना, इसके ऊपर आप लाइन ऐसे डायगोनली जो है ना, इसके ऊपर लाइन लगा दो, ठीक है। इसके ऊपर लगाने के बाद आपको ये लिखना है कि ये वाली जो टर्म है ना, वो किसके लिए होती है आपकी S is equal to zero के लिए। बस इतना ध्यान में रखना है आपको कि ये आपकी सिंगलेट और ये आपका जो बचा है ना ये वाला फैक्टर, ये क्या देगा आपको ट्रिपलेट, यानी कि S is equal to one की टर्म है। हम्म, बस आपको यही चीज़ ध्यान में रखनी है और कोई चीज़ को ध्यान में नहीं रखना, बस इतना ध्यान में रख लो। अब इसके अकॉर्डिंग आपके पास क्या क्या टर्म आई है, एल की वैल्यू एक तो आपका जीरो है, एक आपकी टू है, एस आपका जीरो आ गया। यहाँ से आपकी एल की वैल्यू आपकी वन है और एस कितना आ गया वन। बस अब इसके अकॉर्डिंग इसकी टर्म बता दो। एल जीरो का मतलब क्या है, एस के बारे में बात कर रहा है, एस जीरो है यानी कि मल्टीप्लिसिटी आपकी कितनी हो गई वन, क्योंकि टू एस प्लस वन के अंदर अंदर एस को जीरो पुट करेंगे तो वो वन ही दे के जाएगा, सिंगलेट स्टेट ही दे के जाएगा आपको, है ना। और यहाँ पे जे भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। फिर टू के लिए लिखेंगे तो टू कितना होता है आपका बताइए, डी है ना, तो ये डी हो जाएगा, ये तो सिंगलेट ही रहेगी और ये कितना हो जाएगा आपका टू। अब ये कहता है इसके लिए करेंगे एल आपका पी होता है, वन के लिए टू एस प्लस वन के अंदर एस को वन पुट कर दीजिए। अगर एस को वन पुट कर देंगे तो वहाँ पे कितना हो जाएगा आपका थ्री हो जाएगा, वो ट्रिपलेट स्टेट आपको दे के चला जाएगा, ठीक है। तो अगर वो वहाँ पे आपको ट्रिपलेट स्टेट दे के जा रहा है तो ट्रिपलेट स्टेट के लिए आपको यहाँ पे क्या लिखना है थ्री, हम्म, और यहाँ पे जे की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन प्लस वन टू और वन माइनस वन कितना हो गया ज़ीरो, और बीच की स्टेट एक वन हो गई। तो यानी कि आपके पास जो आंसर हुआ वो क्या हुआ, एक ये स्टेट, एक ये स्टेट और एक ये स्टेट, है ना। तो ये तीन स्टेट्स हमारी इसके अंदर मिलनी चाहिए, जिसमें ये मिलेगी हम उसको क्या कह देंगे कि ये हमारा आंसर है। ओके, तो हमें यही चीज़ इसके अंदर नोट करनी थी। तो यहाँ पे देखो one S naught, one D two और three P naught one two, तो यही हमारी स्टेट्स थी। तो इसका मतलब जो आपका बी ऑप्शन है वो आ, आपका क्या है, करेक्ट ऑप्शन हो गया है, ठीक है। तो ये हमारे पास आपका आज के टेस्ट जो क्वेश्चन सीरीज थी वो कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन सीरीज़ के साथ मैं कल आऊँगी, होप आप मेरे साथ बने रहेंगे। बिल्कुल इजी है ये, ठीक है, और धीरे धीरे ही चल के हमें क्वेश्चन करने आते हैं, यूँ नहीं कि हम एकदम से बिल्कुल हाई लेवल के क्वेश्चन करने लग जाएं, ठीक है। तो मैं चाहूँगी कि आप मेरे साथ बने रहें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर करें लिंक को, जो मैं वीडियो बना रही हूँ जो यूट्यूब के ऊपर अपलोड होगी, ठीक है। और मैं चाहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को ये मिले ताकि उनको भी ये समझ में आ जाएं क्वेश्चंस, ठीक है। जो अभी भी ये सोच रहे हैं कि हाँ Atomic के क्वेश्चन नहीं निकलते हैं, तो कम से कम जो हम GATE की क्वेश्चन सीरीज़ कर रहे हैं वो तो वो करें ही, ठीक है, क्योंकि ये बिल्कुल इजी है, ठीक है। मैंने फॉर्मूले अलग हो जाते हैं, जब तक हम क्वेश्चन की रिवीजन नहीं करते हैं, उनको अप्लाई नहीं करते हैं, तब तक हमें वो चीज़ ध्यान नहीं रहती है, है ना। तो होप आपको अच्छा लगा होगा lecture. Thank you for watching this video. Thank you so much.